Hello दोस्तों, मैक्स है और आज की इस video में मैं बात करने वाला हूँ बॉटल प्लांट के बारे में। बॉटल पाम का काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन होता है दोस्तों, हम लोग बॉटल पाम के पौधे को घर पे ले जाके लगाते हैं और हमारा पौधा सूख जाता है, तो इसका कारण क्या है, इसी के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। यदि आप लोग बॉटल पाम का प्लांट ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं, मैं कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे दे दे रहा हूँ, वहाँ से जाके आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यदि दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियोस आप तक बहुत ही आसानी से पहुँचती रहे। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों चलिए अब हम बात कर लेते हैं बोतल पाम के पौधे को Marne से कैसे बचा सकते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, आप लोग बोतल पाम कितने भी बड़ा हो या कितना छोटा हो, आप लोगों को ले आने के बाद काम क्या करना है। सबसे पहले बात, उसे जहाँ पर भी गाड़ें उसके बाद उनके सभी पत्ते को बांध दें। जैसा कि देख सकते हैं मैंने सभी पत्तों को बांध दिया है और ये जहाँ पर लगेगा कम से कम दो महीने के बाद ही इसके पत्ते को खोला जाएगा। तो आप लोगों को यही ध्यान रखना है कि पत्ते आप लोगों को खोलना नहीं है और जहाँ पर भी इसे लगाएं वहाँ पर थोड़ा सा गड्ढा गहरा ही करें। जितनी बड़ी पिंडी हो उससे कम से कम पाँच से छः इंच ज़्यादा ही गहरा करें। इससे ये होगा कि आपका प्लांट इधर उधर हिलेगा नहीं अगर हवा चलेगी। तो इस तरीके से आप लोगों को ध्यान देना है, कभी भी लगाएं बॉटल पाम का प्लांट, आप लोगों को पत्ता बांध देना है। तो इस तरीके से आपका प्लांट सूखने से बच जाएगा। तो दोस्तों चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस प्लांट को किस महीने में लगाएं, सीज़न कैसा होना चाहिए। आप लोगों को इसे ऐसे सीज़न में लगाना है ना तो ज़्यादा सर्दी पड़ती हो और ना ही ज़्यादा गर्मी पड़ती हो। यदि आप लोग गर्मी के महीने में लगाएंगे तो आपका प्लांट सूख जाएगा। आप लोगों को ध्यान देना है कि मौसम जैसे ही ठंडा हो आप लोग इसे लगा सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग समझ पाए होंगे कि इसे सूखने के क्या-क्या कारण होते हैं। आप लोग पहली बात तो ना तो सही सीज़न पे लगाते होंगे और ना ही इसके पत्ते बांधते होंगे, तो इसी के वजह से आपका प्लांट सूख जाता है। तो आप लोग समझ पाए होंगे कि बॉटल पाम के प्लांट को कैसे बचाएं। तो दोस्तों यही थी आज की जानकारी और मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यदि आप लोग प्लांट इसका ख़रीदना चाहते हैं तो एक बार कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आप लोगों को बता दूंगा। प्लांट दोस्तों जिस हिसाब से हाइट होगा उस हिसाब से प्लांट का रेट होगा। आप लोग एक बार मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, जल्दी मिलता हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।